नमस्ते बच्चों, कैसे हो आप सब? आप सबने व्यंजन तो पढ़े ही हैं। आज हम स्वर के बारे में पढ़ेंगे। आज हम सबसे पहला स्वर पढ़ेंगे। तो देखो बच्चों, ये है सबसे पहला स्वर, ये है अ। क्या कहते हैं इसे? इसे कहते हैं अ। तो क्या है ये बच्चों? ये है अ। आप सब मैम के साथ बोलो अ। अ से अजगर। क्या है ये? ये है अजगर, एक बड़ा सा सांप, इसे कहते हैं अजगर। अ से अजगर। अ अ अजगर। अ से अनार। तो ये क्या है? ये है अनार। ये एक फल है, लाल लाल अनार, जिसे खाकर हमें बहुत ताकत मिलती है। अ से अनार। अ अ अनार। अ से अगरबत्ती। ये क्या है बच्चों? ये है अगरबत्ती। हम पूजा करते हैं ना मंदिर में, तब हम इसे लेकर जलाते हैं और भगवान को धूप दिखाते हैं। तो ये है अगरबत्ती। अ अ अगरबत्ती। अ से अमरूद। ये भी एक फल है, मीठा मीठा फल जो खाने में बहुत अच्छा लगता है। अमरूद, हरा हरा अमरूद। अ अ अमरूद। अ से अनानास। ये भी एक फल है। अ अ अनानास। अ से अदरक। ये क्या है? ये है अदरक। इसे हम चाय में डालकर पीते हैं ठंडियों में, और इसे सब्जियों में भी डाला जाता है। अ अ अदरक। अ से अखबार। ये क्या है बच्चों? ये है अखबार, न्यूज़पेपर। आप सबके घरों में न्यूज़पेपर आता है ना? हाँ, मम्मी पापा अखबार पढ़ते हैं। अ अ अखबार। तो बच्चों क्या है ये? ये है अ, स्वर अ। सब बोलो अ।
बच्चों, अब हम बाल माधुरी पुस्तिका में स्वर अ का अभ्यास करेंगे। तो बाल माधुरी का पन्ना नंबर नौ निकालिए।
बच्चों, ये देखो क्या है ये? ये है अ। अब मैम आपको इसकी कहानी सुनाने वाली है। ये कौन है? ये है अध्यापक। अ अध्यापक। एक दिन अ अध्यापक बाजार से सब्जियां लेकर जा रहे थे। उन्होंने अचानक से अ अमरूद के पेड़ पर अ अजगर को बैठे हुए देखा और वो अजगर देखकर बहुत घबरा गए और उनके हाथ से सारी सब्जियां जमीन पर बिखर गई और सब्जियों के थैले से अ अदरक, अ अनानास, अ अनार भी गिर पड़ा। फिर दो बच्चों ने अ अनार, अ अनानास उठाकर अध्यापक को दे दिए और अध्यापक बहुत डर गए। अध्यापक तो बहुत डरे हुए थे अ अजगर को देखकर। तो बच्चों, अब आप सब मैम के साथ बोलोगे अ। क्या है ये? ये है अ। अ अजगर, अ अमरूद, अ अध्यापक, अ अनार, अ अनानास, अ अदरक। तो देखो बच्चों, आज आपने क्या सीखा? स्वर अ। ठीक है बच्चों, बाय बाय।